गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स नव भार्ती परिवार में आपका स्वागत है आज का टॉपिक है हमारा पाठी क्रम संबदान की नितिया यानि कि जब हम पाठी क्रम को संबदित करते हैं उसको संचालित करते हैं हम कौन-कौन से जो नीथिया हैं उनकी कौन-कौन से नितियों को अपनाते हैं। यानि हम उसके अंदर कौन-कून से तरीकों को अपनाते हैं जिससे कि जिस scholarships कान हम संचालित कर रहे हैं वह हमारे पाठी कर्म को संपरदान करने में एक प्रभावी धुला सके। यानि कि उसे हमें किस तरीके से संचालित करना होता है ये इसके लिए हम कुछ नितियां बनाते हैं कहते हैं जब हम कोई कारिये करते हैं तो उस कारिय की पूर्व तैयारी के लिए उसे संचालित करने के लिए उसे हमें किन विद्यों के माध्यों से हमें संचालित करना है किन- इन नितियों का हम प्रयोग करते हैं जिससे कि जब हम पाठ्यक्रम संपादित करें तो वो एक प्रभावी दिखाई दें तो इसमें जो आज हम कर रहे हैं कि पाठ्यक्रम संपादान की नितियां इसमें दो हैं एक हमारी है पूछताज प्रसिक्षन और दूसरी है हमारी वार्तालाब नितिया वार्तालाब निति वार्तालाब यानि कि प्रथम है हमारी पूछताज सेखिंड है हमारी वार्तालाब निति इसमें से बच्चों आज जो हम जिस निति का परज़न करेंगे वो है हमारी पूछ पूछ ताज प्रैसिक्षन के बारे में तो हम जानते ही है जिसके लिए हम प्रैनिंग लेते हैं प्रैसिक्षित की जाती है यानि कि जब हम पाट्टे क्रम तयार कर रहे हैं तो हमें कौन-कौन सी नितियां उसे समाइब करनी चाहिए संपादित करें जब हुम से शुरू करें तो हमें उसे समझने में या चात्रों कर समझाने में कोई परेशानी ना हो त्य हैं मोह मारी प्रैंसल्ट हैं पूस्ताज प्रामनती है इक कैसी है वैज्यानिक निती है यानि यह किस पर है इस विदी को हम वैज्यानिक धार्णा पर आधारित मान सकते हैं किस पर यह एक वैज्यानिक धार्णा पर धार्णा पर आधारित है वैज्यानिक धार्णा पर आधारित है इसके लिए हम कहते हैं कि जब विद्वता पून विद्वता पून को प्रसक्षित करते हैं छात्रों को कि विद्वता विद्वानिता में उस ज्यान का किस तरीके से प्रयोग करें तो हमें नहीं आता तो इस पूछ तास में छात्रों को उस लंग से तयार किया जाता है कि सिक्षक से जब वो कुछ प्रश्न पूछें तो उन्हें किस रूप में प्रश्न पूछना है यह हम कहें कि जो विद्वान जिस ज्ञान के प्रति उनके अंदर भंडार है उस ज्ञान का किस तरीके से प्रियोग करें इसमें हम कहते हैं गूप अपने वाणे में सब्सक्राइब चाते हैं तो उन्हें किस तरीके से पूछना होता है और जब उन्हों पूछें कि करेंदे हम जिस कारें जो सब्सक्राइब मिलने के बाद क्या होते हैं आजाद हो जाते हैं लेकिन निए हमें जसे जिसे और हमारे वाले उन्हें गुना ना लगे तो इसके लिए प्रस्खित किया चात्र को कि जो सतंत्रता आपको दी जा रही है प्रयोग करें नबालक अनुशाश्यक रहकर और अनुशाश्र में रहकर वह प्रेश्टत पूछने के लिए प्रेडित होते हैं किस से सिक्षक से क्योंकि जब पढ़ा के रहता हैं आप सोते हैं तो उसके अंदर चात्र को पूल सब्सक्राइब करते हैं कि अगर आपको कहीं किसी चीज चैप्टर में समझने नहीं आए तो आप पूछ सकते हैं साथ में उसके संबंदिता प्रश्न पूछ सकते हैं यहां पर सिक्षत छात्र को सतंता प्रदान कर देते हैं लेकिन उस स्वकंत्रता का छात्र को अनुसाशन में रहकर उन्हें क्या करना चाहिए उसका प्रयोग करना चाहिए अनुसाशन में रहना च 1966 में और इसके जो प्रवर्तक थे इन्हों ने इसे शुरू किया इसके प्रवर्तक जिसे माने जाते हैं वह हैं प्रवर्तक प्रवर्तक है इसके रिचर्ड प्रवर्तक है इसके रिचर्ड इन्हों प्रवर्ति उत्पन करती है कि बालत ऐसे होते हैं जिग्यासु प्रवर्ति के और उनके अंदर से बाहर जो कहते हैं प्रवर्ति प्रवर्ति उनके मन के अंदर प्रवर्ति के बाथया को सकते हैं अगर हमें बढ़ना नहीं चाहिते हैं जो प्रवर्ति बच्चोगे घर थे मंना यह उनकρά करने के लिए पूछ तास में क्या लेते हैं क्योंकि जब पूछते हैं उनके मन के अंदर उनके धिमाग में नहीं प्रेश्णों के खोज होती है और उनकी जिग्यासु प्रवर्ति है उसका भी विकास होता है और अपना जिग्यास रज्व वो शांत करते हैं यानिके मन को जब उन्हें प्रेश्ण का आंसर स्क्षक के द्वर्त हो जाता है तो वह क्या को आता है जो और जो इससे परहाने में भी और सिक्षक पूछ रहे हैं उसमें वह वह अपना आना दंधो करते हैं इस पूस्तास की के यह क्या होता है वो की तुदिक शम्ता का विकास होता जो यहowie पूस्तास स्विधी इसके अंदर हमें कौन-कौन से तक्व को समाईद करते हैं यानि कि ऐसे कौन से मुख्षे बिंदू होने चाहिए जो कि इसे महत्वपून बनाती हैं अगया है कि हम भी भोजन करते हैं तो बोजन अंडर हम जो उसके प्रसिंशन के टव practitioners की तत्व है तो अगर हम सबसे पहले है इसका उद्देश्य प्रत्म जो तत्म है वह है इसका उद्देश्य इस विदी का जो प्रेमुफुत्देश्य होता है यानि जब जिद्यासुप्रत्म के लिए कि जो प्रेमुफ कोशों का क्विकास करना बॉत्स i am सभी तो यह इसका उद्देश्य है जो प्रेमुफुत्रत्य उससा उद्देश्य विकास करना जिसका उत्रेश्य है ज्ञानात्मक कोशलों का विकास करना यानी कि ज्ञान को आगे बढ़ाना उसे इस तरीके से निकूंता बढ़ान करनी है कि बच्चा अपने ज्ञान के अंधर से ज्ञान को खोजे यानि कि वो जिस चीज के बारे में ग्यान प्राप्त करना चाहता है उससे भी आगे वो ग्यान प्राप्त करें या जिस चीज के लिए वो ग्यान प्राप्त करना चाहता है वो पूरी तरह से ग्यान प्राप्त करें तो इसका उद्देश्य होता है सबसे पहला उद्देश्य ह चैसे कि इसको जानात्म जो हमारी लिए कोश्च्न का विकास करना तो इसकी लिए कि बालक्स्वम जो बालक-श्वम फूस्सके द्वरा अपने जो भी पहचान होती है अपने घ्ञान के प्रति उसकी पहचान करता है और पहचान करने के बाद में ganzarik इस यहां कि यह कट्रोप कि जो ईभीत करते हैं यानि कि किस कि सभण को उसे संबाधित हुप से व्यंफित करते हैं उसे नहीं मैं के qyan săbble तो शाड़ेंगे उसके बारे में जानी के बारे में प्रत्य पक्ष की नुद अर पूचना चाहते हैं तो वो उसके एक तरीके से पूरी संपोर्ण व्याक्या के ग्वारा वो समझने के कोशिश करेंगे इसके उपयोग से बालत के जो मरगयानिक द्रश्टी कौन होता है उसका विकास होता है पहले भी पताई थी कि जो कुस्तास प्रसिक्षन निती है यह ग्यानिक है जब जब ज़ुद ऊत्वे करवे मिं सब्सक्राइब चिस चीज़ क् invatar अपस होता है जब तक भी तक उसे प्रितक्ष प्रमान नहीं देते हैं जडर फार्ट्सर की घ्या सब्सार्गान से इसी के लिए Vanhaud धारना होती है इसके अनदर एक विज्ञान का विध्यान का विकास करने के लिए उसे प्रमान की होती हैं उसको भी आसाल को समझते हैं और सरलता से समझ जाते हैं यह इसका उत्देश्य होता है कि ज्यानात्म प्रोशन का विकास जो उत्देश्य होता है चात्र को ज्यान प्रदान पढ़ना वो उत्देश्य की हमें पूर्ती करवाता है अब हों करें सेर्किंड है हमारी जो सेर्किंड तत्व है इसका वो है पूच्टाज प्रक्रिया का विस्क्लेशन विस्क्लेशन का हमार्थ जानते हैं यानिकि विभी निवागों में उसे विभाजित करना तो यहां बताते हैं कि जो हमारी इसके अंतरगर क्या करते हैं बालक जो उस्ताज प्रक्रिया का विस्क्लेशन करने के लिए कहा जाता है सिक्षर क्रिया प्रक्रिया जो मुल्यांकर करते हैं और मुल्यांकर करने के बाद में उससे प्लास्ष को सब्सक्रुध करते • जब यहां विस्क्लेशन करने के लिए कहा जाए तो हम जो Viszulation करेंगे तो यह तो नहीं है कि हम सुभ लाइस का निस्पष देखेंगे नहीं इसके प्रक्रिया जो भी हमने कारियों तो यह उसके सारे पुक्षों को यहिनिते प्रतीक पक्षों को अलग कर तर पिर और उससे देखा जाता है करने के बाद में सिख्षट किया करते हैं निरोक्षय करते हैं कि क्या हमने चार्टर को कारिया है ज्यों कारिय सही किये या नहीं और हम जीजो को जानते हैं कि घैंद करेंगे तब नहीं हम चात्र के ज्यान कि प्रतेख पक्ष का अवरोकन नहीं कर सकेंगे सब्सक्राइब करना है या सही निश्कर्ष निगालना है तो हमें विस्त्रेशन प्रक्रिया के द्वारा हम सभी पक्षों को अगर इमान दारी से देख सकते हैं और उसका निश्कर्ष निगाल सकते हैं क्योंकि कई बर हमारे कारिया ऐसे होते हैं कि कहीं किसी पक्ष में अगर कमी होती है तो हमें पुने नियोजित करनी होती है और अगर पुने नियोजित करनी है तो हमें वो कमी बतानी होती है कि किस कारिया में कहां कमी रही तो वह का जब कमी हम तभी निकाल सकते हैं जब हम वि प्रेनाली कि सामाजिक इसके अंदर का मझत है कि सिक्षप और छात्र दोनों के अंदर जो अंत्रह संबन्द यह हम कहे कि कख्षा-कषप्रेनाली जिसे कख्षा में जो कारिय उते हैं उससे संबन्दित क्रियाएं होती है जिसे हम सिक्षक और शिक्षात्य के बीच में कफशागत होने वाले प्रेनाली या कफशागत होने वाले कारिय इनके आधार पर क्याकर सिक्षक और छात्र एक दूसरे से जूगते हैं जात्र ये चाते हैं कि सिक्षक अच्छे से अच्छा ग्यान दें और सिक्षक यह चाते हैं जो वह ग्यान को से बच्चा घ्रहन करें यहां कि एक दूसरे को डूसर के जाते हैं उनका समाज्यार्थी का उतेरा कि दोनों जो घ्यान दिया जा रहा है उसमें इस विधी में क्या करते हैं नेतत्त प्रदान करने के बार बार को में पूछताज के लिए प्रेड़ करते हैं क्योंकि वह कितनी इंट्रेस्ट ले रहे हैं बच्चे जो अधिगम सिक्षक कर वा रहे हैं उसका हमें तभी पता चल सकता है जब की शिख्षक चात्र थैंडल मैं प्रेश्ट पूछें सिक्षक उंसे फश्तार करें कि मैंने कहा पढ़ाया क्या पढ़ाया है यानिकि वीच बीच में उन से फूच्षदार्च करते रहना चाहिए कि बच्चों ने जो भॉटारर छेता है टो फूसतास के लिए करना सामाजिक प्रणाड़ अनिवादिये होती है और परिक्षक के लिए अनिश्करश है क्योंकि सामाजिक प्रणाडर में पता चलता है कि कौन सा छात्र किस कार्ये में इंट्रेस के राएं या चाहत्र कितना कारिय कर सकता है और चाहत्रों को करने का यह में बालत दोनों की महत्रपून फुमी का होती है यहए पहले बताई सिक्षका कि चाई चाते हैं ग्यान प्रदान कि एला Hz जो घ्यान हमें अßब या हमारे भिवश्य काम पढ़े मारा मुल्यांकन प्रेडाली लास्त है हमारा मुल्यांकन प्रेडाली प्रेशंत हमारा उद्देश यह सेकिंद था हमारा सामाजिक प्रेडाली और फूर्ट है मुल्यांकन प्रेडाली मुल्यांकन में क्या होता है मुल्यांकन के लिए हम क्या करते हैं प्रेयोगा आत्म परिक्षाओं का प्रेयोग किया जाता है और इससे ग्यान होता है कि समश्या समधान कहते हैं ऑन प्रेयों की के हम यहन करते हैं कि बच्चे को जो सिखाया जो बच्चे ने कितना कार्य किया कहां तब किया किस ने समय में किया किस सीमा का कहता है कि बच्चे के बारे में हम उन्हें ग्यान प्रदान कर रहे हैं उस ग्यान को उन्होंने कहां तक प्रयोग करें बच्चों को प्रयोगा अत्मकारिये करें देकर हम देखेंगे कि बच्चों ने हमारे जो अदू दिन होती है नहीं बताया कि जो आरी पार्टिक्रम संपदान की नितियां में उनके अंदर मैंने आज़ाएं सबसे पहले पढ़ा है सब्सक्रा पूस्टास प्रसिक्षन का कि बिखा प्रवर्टी को आगे विक्सित करने के लिए ये एक महत्पून प्रवर्थी है ये एक बैज्ञानिक विदी है जिसके द्वारा बच्चे समें इंट्रेस्ट लेते हैं अब हमारी जो नेक्स्ट विदी होगी वह वार्तालाग विदी जो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको पढ़ाऊंगी धन्यवाद